नमस्कार मित्रों प्रथम चेप्टर ना वीजा भाग मां आपनू स्वागत छे आ लेक्चर मां आपने टोपिक नंबर 2 आणे टोपिक नंबर 3 कवर करवाना छे देट इस प्रपरटीज अप फ्लुईड और नुटर्ण जो फिस्टी केटलिक प्रपरटीज आपने जोईए पेलू छे गनता डेंसिटी जैने आपने रो सिंबोलती दर्शाविये छे गनता ए मास अने वोल्यूम एलेके दड अने कद एनो गुणोत्तर छे जैनो एकम छे किलोग्राम पर मिटर क्यूब ए समझवा माटे आपने एक उधार अनले धारो के एक मिटर बाई एक मिटर बाई एक मिटर नो क्यूब छे एनो घं छे जैनी लंबाई पोड़ाई अने उँचाई वन मिटर छे तो एनो घंफड थासे वन मिटर क्यूब तो जो ए पाणी नो क्यूब होई जै पाणी होई जैनी लंबाई पोड़ाई अने तो ए पाणिनी घंता केवाई 1000 kg प्रती मीटर क्यूब एले density of water जेए चे एचे 1 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब अत्वाईने लखाए 1 ग्राम पर सीसी एलेके 1 सेंटीमीटर क्यूब पाणिनू वोल्यूम आपड़े लईए तो एनू दढ़ 1 ग्राम थसे लिक्वीड माटे डिनसिटी नोर्मली कॉंस्टन्ट रेती होई छे चे एलेके वाईू माटे ए तापमान आने दबान नी साथे बदलाई छे जेमके दबान वदे तो घंता वदी जाए आने तापमान वदे तो घंता गटी जाए विश्ट वजन विश्ट वजन विश्ट वजन एटले फ्लू वजन भाग्या एनू कद लेनो इसा यूनित होसे Newton per meter cube we know weight is equal to mass into gravitational acceleration w is equal to mg to weight barabar m into g mu ki the equation I will say mg upon volume so mass upon volume at lay density so density into g so specific weight is equal to density into g w is equal to rho g and specific weight of water is equal to 1000 into 9.81 that is 9810 Newton per meter cube जो आया unit जो kilogram per meter cube into meter per second square so kilogram meter per second square न बराबर था से Newton divided by meter cube 3 जो एकम विश्ट कद विश्ट कद विश्ट कद एटले गंता करता उल्टू विश्ट कद एटले कद अने दाड़ नो गुणोत तर meter cube per kilogram एए एनो SI unit चे and specific volume of water that is one centimeter cube per gram त्यार पशे आपड़े जोई ये विश्ट घंता विश्ट घंता बराबर कोईपोन fluid नी घंता divided by standard fluid नी घंता standard fluid तरीके आपड़े water लेवानू छे पाणी लेवानू छे अत्वायम के शकाई specific weight of fluid divided by specific weight of water एनो SI unit कोई जिन थी कारण के ए बे घंता नो गुणोत तर छे एले एनो एकम नहीं बने specific gravity of water is one and specific gravity of oil normally 0.7 आने 0.9 नी वच्चे होई शके छे .99 पन होई शके specific gravity of mercury पारो छे एनी घंता छे 13.6 स्निक दता समझवा माटे आपने हेक उदाहरण लिए धारो के कोई open channel मा fluid pass थाई चे आवी रिते आने आ fluid जे चे एमान निचे नी सपाटी जे चे एस्थीर चे आने उपर नी सपाटी एनी velocity u चे तो आईया उपर नो एक point लेए तो त्याहाँ आगड़ velocity u चे तो जेम जेम नीचे नी बाई जोई आपने खसता जेए एम ए फ्लूइड ना जे बदा स्तारो चे एनी velocity एननो वेग गटतो जसे आईया दारो के u वोई तो आईया यू करता थोड़ी velocity ओची असे जेम जेम आगर जेता जेए एम एनो वेग घटतो जसे तो ए जे वेग मा थतो फेर फार चे एनने के वाई अबे दिडियू डिस्टन्स मा जे फतो थे फेर फार चे एनने के मैं द ॉ अपन ॉ अपन द या एनके वाई वेलोसिटी ग्रेडियंट अरी आ बे लेयर जे अलग लेयर चे ए म्दा लेयर नी लोसीटी एन्नो वेग अलग अलग छे, एना लिधे ब के बच रिलेटिव मोशन खीपहच अईसि k молод편 तों णोक Verma जनाई चे आजे अवरो तक बढ़ चे ए डिवाड़ेड बाई ए एरिया चेनाव पर ए बढ़ लागे चे एने केवाई shear stress so shear force upon shear area is equal to shear stress एडले के आजे एरिया चेनाव पर आब बढ़ लागे चे ए बढ़ नी दिस्थाने समान तर चे एडले एने केवाई shear and as a shear stress that is directly proportional to this velocity gradient dv du upon dy like top is proportional to du upon dy proportionality constant अप्रे दूर करो होई तो त्यांको ये चलांग मुखवा पड़े so tau is equal to mu into du upon dy that is the equation of viscosity हवे अहिया mu जे चे एचे dynamic viscosity coefficient अन्ने एकोईपन fluid माटे अचलरे चे अन्ने viscosity जे चे it is measure of internal fluid friction एनो आंत्रीक अवरोध दर्शावे चे ए fluidity नो उल्टो वर्ड चे एले वहवानिक क्षमता एना करता उल्टो एने क्यवाई स्निक्दता बरबर छे एडले स्निक्दता नो उप्योग आपने fluid नो lubrication property नकी करवा माटे आ प्रोपर्टी नो उप्योग थाई चे एले के ए ए फ्लो माटे नो अवरोधक केटलो वधा रहे चे एने क्यवाई स्निक्दता एनो आधार temperature उपर छे temperature बदलाई जाए तो fluid नी स्निक्दता बदलाई जवानी रेस चे त्यार पछे आपने जोई ये coefficient of viscosity एट लेके स्निक्दता आ चलांक आपने पांस equation छे tau is equal to mu into du upon dy एमा mu ने सुत्र नो करता बनावो तो mu बराबर आव से shear stress tau upon velocity gradient du upon dy shear stress नो युनीट छे एनो एकम छे ये यलो कलर थी दर्सावेलो छे newton per meter square आने viscosity gradient एनो एकम छे du upon dy du नो एकम छे meter per second dy नो एकम छे meter तो आने सादू रुपा पो एटले equation एकम मल से newton second per meter square एदले के स्निक्दता आ चलांक एनो एकम छे newton second per meter square आत्वा pascal second एनो cgs unit आउसे 9 second per centimeter square आत्वा एनने poise पन केवाई छे 1 newton second per meter square बराबर 10 dyne second per centimeter square आत्वा 10 poise आने पाणी नी dynamic viscosity 1 centipoise चे आए objective मा घणी वकत एक्जाम मा पुछाई चे तो तमारे याद राखवानू त्यार पच्छे आपणे जोईए kinematic viscosity new kinematic viscosity एटले कोई पन फ्लूट नी viscosity भागया एननी घंता viscosity नो एकम चे newton second per meter square गंता नो एकम चे kilogram per meter cube आने साधु रूपा पो तो आया Newton चे kilogram चे तो Newton ना बदले kilogram लखोई तो आवीड़ते लखाई जब वाइट अक्सर्थी लखेलू छे Newton is equal to kilogram meter per second square आहिए बदा one stock is equal to 100 centi stock एने लखोई तो आवीड़ते लखाई small c capital s small t for water at 20 degree centigrade temperature dynamic viscosity is one centipoise density is one gram per centimeter cube and kinematic viscosity आवसे one centi stock आत्राणी वस्तू पाणी माटे unity चे one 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 त्यार पाचे आपने जूएए सुसंगत बढ़ एने के वाई cohesive force cohesive force एटले एकज प्रकारना fluid ना एकज सर्खा particle वचे लागतू आकर्षन बढ़ एटले के पाणी ना जे बदा atoms होई एना जे एनी वचे जे आकर्षन बढ़ लागे एने के वाई cohesive force surface tension एले के प्रुष्टतान जे चे लागतू आकर्षन बढ़ capillarity एले के क्रेशा कर्षन जे सिधान चे क्रेशा कर्षन जे प्रुपटी चे that is because of addition प्रुष्टतान एटले सों ए समझवा माटे आपणे एक उदारन लईए धारो के कोई कपनी अंदर अत्वा कोई पन पेसेज माँ पाणी भरेलू चे ए पाणी ना आपणे मात्र बे खर्यकर एटम नी साइज एकदम ना नी हो आपणे एटम ई लहिए तो एटम अ जे छे झे एनी दरेकवाजु ये पाणी ना बिंदू होछे ब्रबर ए पण पाणी नो बिंदू छे, पाणी नो मोलेक्यूल छे, एनि आजुबाजु पण बद्दाज पाणी ना मोलेक्यूल छे एनि पाणी ना बे सर्खा मोलेक्यूल वच्चे लागतू बर्ड एनिये क्यवाई कोहेसन फोर्स तो आई यहां कोहेसन फोर्स दर्यक दिस्सा मा एकज शर्खू लागे छे एदले कि अना उपर लागतो बैसिक बर्ड जिरो थसे एदले कि आप ये एटम छे एकदम बैलेंस कंडिशन मा छे एक्विलिब्रियम माँ छे एना उपर कोईपन डायरेक्शन माँ बढ़ लागतु नथी हवे आपड़े आप पोईंट B लईए के जे पाणी नी उपर नी सपाटी उपर छे सपाटी उपर छे बिंदू छे ए निचे नी साइड बदा पाणी ना बिंदू छे अने उपर्नी साइड एर एले के हवा ना बिंदू छे हवे एरनो एटम और पाणी नोह एटम और यहां कॉंटेक्ट मा आवे छे एवीज रिते एटम B ृ. निचे नी बाजुए तो आपणी ना एटम साथे कॉंटेक्ट मा आवे छे तो आईया निचेनी बाजुए जे बाड लाग से एक कोहेसिव फोर्स होसे समान प्रकारना बिंदु ओ समान प्रकारना मोलेक्यूल वच्चे लागतू बढ अन्य उपनी बाजुए जे बाड लाग से एक एडेसिव फोर्स होसे एटले के अलग-अलग प्रकार ना फ्रूइड ना मलेक्यूल वच्चे लागतू बढ़ तो अहां अडेसिव फोर्स खुबज ओच हो हसे, कोहेसिव फोर्स वधार है हसे एना लिधे आजे B छे, बिंदू B, मलेक्यूल B, ए सतत नीचे नी बाजूए जवानी कोशिश कर से कारण के एना उपर नीचे नी बाजूए खेचान लागेलू छे एटले के आप मलेक्यूल B छे सिदू नीचे आउसे, एले at the same time तिया बिजू कोई मलेक्यूल आवी जशे एपण नीचे आउसे, एले त्रीजू मलेक्यूल आवी जशे आने लिधे सूथासे के उपरनी सपाटी जे छे, ए सतत खेचा एली रेसे तो आजे सपाटी खेचाएली रेचे, एने केवाई पुरुष्ट तान, पुरुष्ट एटले उपरनी सपाटी अने तान एटले खेचान, उपरनी सपाटी मा लागतू खेचान आज समझवा माते तमारे यहां एक्जंपल्स दर्शावेला छे, तारों के तमें घणी वखत पाणी मा मचर ने तरता जोई आसे, तो ए मचर जे छे ए पाणी उपर बेठेलू होई, त्यारे एना पग पाणी मा सेज पन डूबेला देखासे नहीं, ए उपरनी सपाटी खे आड़ी सोई धिमेक थी मुकी दो, तो ए सोई तरती देखासे, तो ए जे तरे छे, that is because of पुरुष्टतान, सर्फेस टेंशन ना लिधे ए तरती रे छे, त्यार पछे आपने जोई ए केशा कर्शन, केशा कर्शन एटले, आए एक्स्पेरिमेंट पन तमे घरे जाते करी शक को छो, कोई पन पातडी ट्यूब लेलो, ट्रांस्पेरेंट ट्यूब लेलो, ए ट्यूब ने पाणी मा डूबाडी देए, तो एहां कोई एक हाइट सुधी पाणी नू लेयर उपर चड़ से, ए उपर चड़वानू जे प्रोपर्टी छे, एने केवाई केशा कर्शन, जो जे पाणी ना मोलेक्यूल छे, ए फोल्शना Unoा ऑनी हो ग्लावशी आघ्छाई सेपाटी ना मोलेक्यूल से एदेसिफ फोर्स ती जोडा एला चे औनर आला थो एदेसिफ फोर्स नी वgypt आनंडावल प्रोणा ओनफ केशों केशम 對ल किवाधिर छीपर्य कोंभी अग्रिवा तो आ छे केश आकर्शन त्यार पचे आपने जो ये बल्क मोडिलोसो फिलास्टिसिटी खुबज अगतियनो पेरामिटर छे आने समझुओ सेलो छे ए समझुओ माटे आपने एक उदारण लेए तारो के आ एक क्यूब छे एक लंब घन छे अत्वा सम घन छे आ सम घन नी बद घन फड़ गटी जसे ए दबाय जसे तारो के शरवातनू घन फड़ चे वी ए छे अने एनू घन फड़ मा मान था तो गटाणाओ डिल्टा वी छे तो आ है फानल फाईनल वलुम थासे वी ए मायनस डिल्टा वी येcodलो ऊनू गन फड़ घटी जाई वेलू छे त्रीजी फिगर मा एना उपर बती दी सामा एक चसर्कू दबाण लागे छे अनेनु वोल्यूम वी माथी घटी अने वी डेस थाई चे वोल्यूम मा था तो घटालो डेल्टा वी छे तो डेल्टा वी अपन वी एने केवाई वोल्यूमेट्रिक स्ट्रेइन अने ड डेल्टा केपिटल के थी दर्शावाई छे नुटन स्लो विस्कोसिटी अखुबज अगत्यनों क्वेस्टन छे अपने आगड़ जे समझी गया विस्कोसिटी एटले सू एने वपर जाधारीच छे नुटन स्लो एउके छे के जे शियर स्टेस लागे छे ए रेट ओफ शिय पाची दर्शावैली छे आई या वेलोसिटी वी छे और जेम जेम अंदर नी बजाधा जी एम वेलोसिटी घटती जाए एना ली धे बदा लेयर नी वच्चे अवरो धक बड लागे छे ए औरो धक बड भागया एनो एरिया आ जे एरिया छे एने क्यवाई shear stress अन्या shear stress नी वेल्यू आ वेल्यूमेट्रिक जय वेलुसीटी ग्रेडियंड चे एन्या सम्म प्रमाण माँ चे that is Newton's law of viscosity अवे आकेट लाग एक्जाम्पल चे एक्जाम्पल आपडे next time चोई सू कोईपन प्रकार नी क्वेरी होई तो तम्ये मने question पूछी सको चो अध्वा WhatsApp पर message करी सको चो thanks for watching